हजारीबाग लोकसभा क्षेत्र में चुनाव की प्रक्रिया शुरू हो गई है। हजारीबाग की उपायुक्त नैंसी सहाय ने बताया कि नामांकन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। उन्होंने बताया कि सत्ताईस और अट्ठाईस अप्रैल को सरकारी छुट्टी है, इसलिए इन दो दिनों में नामांकन नहीं हो पाएगा। सहाय ने बताया कि उम्मीदवार तीन मई तक प्रपत्र भरकर निर्वाचन पदाधिकारी के कार्यालय में जमा कर सकते हैं।
बाग संसदीय निर्वाचन क्षेत्र के लिए क्योंकि आज गजट नोटिफिकेशन इशू किया गया है छब्बीस अप्रैल दो हज़ार चौबीस को, और इसी के साथ हमारे संसदीय निर्वाचन क्षेत्र के लिए नॉमिनेशंस या नामांकन की प्रक्रिया अब शुरू हो गई है। Last day of making nominations आखिरी दिन तीन मई है। तीन मई दो हज़ार चौबीस तक नॉमिनेशंस किए जा सकते हैं। चार मई को स्क्रूटनी की जाएगी और छः मई तक अगर कोई अपना नामांकन विड्रॉ करना चाहता है, विड्रॉल के लिए छः मई का डेट फिक्स किया गया है। बीस मई दो हज़ार चौबीस को मतदान दिवस है और चार जून दो हज़ार चौबीस को काउंटिंग की प्रक्रिया की जाएगी। आ, साथ ही साथ महत्वपूर्ण जानकारी ये है कि कल और परसों यानी सत्ताईस अप्रैल और अट्ठाईस अप्रैल को नामांकन नहीं किया जाएगा। आ, कल फोर्थ सैटरडे है जो कि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग एक पब्लिक हॉलिडे है, और संडे, ये दोनों दिन नॉमिनेशंस नहीं किए जाएंगे। नॉमिनेशंस की प्रक्रिया उनतीस तारीख, तीस तारीख, एक उनतीस और तीस अप्रैल और एक, दो और तीन मई को किए जा सकेंगे। एक तारीख को लेबर डे है, लेकिन क्योंकि वो एन आई ए एक्ट के अंतर्गत एक पब्लिक हॉलिडे नहीं है, इसलिए उस दिन भी नॉमिनेशंस की प्रक्रिया की जाएगी।
कितने मतदाता?
वहीं नैंसी सहाय ने बताया कि हजारीबाग सीट पर उन्नीस लाख से ज्यादा वोटर इस बार मतदान कर सकते हैं। इस चुनाव में हजारीबाग लोकसभा सीट पर पचास हजार चार सौ नवासी नए वोटरों का नाम जोड़ा गया है। साथ ही शांतिपूर्ण और निष्पक्ष मतदान के लिए पचासी सौ कर्मियों की तैनाती भी की गई है।
इस बार कुल हमारे संसदीय क्षेत्र के लिए जो मतदाताओं की संख्या है वो उन्नीस लाख पैंतीस हज़ार सात सौ चौरासी है, जिसमें नौ लाख पंचानवे हज़ार तीन सौ इक्कीस पुरुष मतदाता है और नौ लाख चालीस हज़ार चार सौ बत्तीस महिला मतदाता है और इकतीस हमारे थर्ड जेंडर के मतदाता है। इस बार हम लोगों ने कुल पचास हज़ार चार सौ नवासी न्यू इलेक्टर्स यानी नए मतदाता भी जोड़े हैं जो फर्स्ट टाइम इस बार इस लोकसभा इलेक्शंस में वोट करेंगे।
कितने कर्मियों का इस्तेमाल इस?
जो मतदान कर्मी है उनकी कुल संख्या करीब पचासी हज़ार पचासी सौ है, आठ हज़ार पाँच सौ के अराउंड टोटल मतदान कर्मी है रिजर्व को लेकर, जो कि इस पूरी प्रक्रिया में शामिल रहेंगे। इसके अलावा हमारे सेक्टर मैजिस्ट्रेट्स हैं, हमारे पुलिस बल है, अन्य जो सभी लोग बाकी अन्य कामों में लगे हैं, कोषांगों में लगे हैं, कुल तेरह हज़ार लोग हैं जो इस वर्ष हमारे पूरे निर्वाचन में अपना सहयोग देंगे।
आज कितने लोगों ने खरीद लिया है नॉमिनेशन फाइल?
कुछ आदर।
आज कुल पाँच लोगों ने नॉमिनेशन पेपर्स हमारे ऑफिस से खरीदे हैं और ये पांचों लोगों ने आज ही पेपर्स दिए हैं और आने वाले दिनों में ही अपनी नॉमिनेशन की प्रक्रिया।
आदर्श आचार संहिता उल्लंघन का मामला दर्ज हुआ है।
मॉडल कोड को लेकर अभी तक जिले में कुल तीन मामले दर्ज हुए हैं। दो मामले बरही के हैं और एक मामला बड़का गांव का है। इन सभी में F I R.
हजारीबाग लोकसभा सीट का नतीजा तय करने में इस बार पचास हजार चार सौ नवासी नए वोटरों की अहम भूमिका रहेगी। उम्मीद है कि चुनाव आयोग और जिला प्रशासन हजारीबाग में शांतिपूर्ण तरीके से चुनाव करवाने में सफल रहेंगे। पंजाब केसरी टीवी के लिए हजारीबाग से राजकुमार गिरी की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं।